Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Reasoning के महत्वपूर्ण प्रश्नों की, उन प्रश्नों की बात करेंगे जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, अंत तक आप वीडियो को देखेंगे तो जरूर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है यहाँ पर, पहला प्रश्न क्या कह रहा है उसे देखिए। तेईस का रिलेशन बनाना आपको तेरह से। दोस्तों तेईस का रिलेशन आपको तेरह से बनाना है, तो जो लॉजिक यहाँ पर लगेगा उसी लॉजिक से यहाँ पर आपको चौवन का रिलेशन बनाना होगा और आप रिलेशन बना देंगे, आपको चार ऑप्शन में से जो सही आंसर होगा वो आपको पता लग जाएगा। इतनी बात समझ में आई। अब देखिए क्या रिलेशन यहाँ पर हम बना सकते हैं, सबसे पहले उस पर ध्यान देना कि क्या रिलेशन हम यहाँ पर बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर सोचने का तरीका होना चाहिए आपका, जैसे कि आप इनकी प्रैक्टिस अच्छे से करते होंगे तो आपका जो सोचने का नज़रिया है वो बदल जाएगा। कैसे बदल जाएगा, देखिए सीधा सीधा मैं आपको बताऊं, इसी प्रश्न को मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा। एक तो सबसे आसान वाला तरीका बता दूंगा जो आपको नजर आ रहा है, और उसी तरीके को मैं थोड़ा कठिन करके भी बता दूंगा, जिससे कि क्या होगा, आपके सोचने की शक्ति बढ़ जाएगी कि इस तरह के प्रश्न में कैसे सोचा जाता है। अब देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं आसान तरीका। देखिए यहां पर क्या है, तेईस है आपका, क्या इतना है, तेईस। तेईस से आपको तेरह बनाना है। अगर इस तेईस में से अगर आप दस माइनस करते हैं तो सीधा सीधा आपको तेरह मिलेगा कि नहीं मिलेगा? आप कहेंगे सर बिल्कुल मिलेगा। तेईस में से दस माइनस किया तेरह। उसी तरीके से यहाँ पर आपको चौवन दे रखा है, मैं चौवन में से भी क्या करूंगा, दस माइनस कर दूंगा तो कितना मिल जाएगा? आप बोलेंगे सर चौवालीस मिल जाएगा। भाई तेईस में से दस माइनस किया तेरह मिल गया, चौवन में से दस माइनस किया चौवालीस मिल गया, चौवालीस दे रखा आपके सी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर आ गया। ये तो मैंने आपको बता दी एक सीधी सीधी बात। अब थोड़ी टेढ़ी बात बताता हूं जिससे कि सोचने की शक्ति आपकी बढ़ जाएगी इस तरह के प्रश्नों में। देखिए कैसे क्या होता है। जैसे कि यहां पर अगर मैं बात करूं कि जो यहां पर इकाई अंक है उसको यहां पर लिख दिया गया, जहां पर तीन है तो तीन को ही यहां पर क्या किया, लिख दिया गया, ठीक है, एज it is लिखा। और दो में से क्या किया गया, एक लिखा गया, मतलब दो में से एक माइनस करके लिखा गया। बात आई समझ में? भाई दो में से मैंने एक को घटा दिया, एक लिखा और तीन को एज it is लिख दिया। उसी तरीके से यहाँ पर चार है तो मैं चार को एज it is लिखूंगा, यहाँ पर बिल्कुल लिखूंगा। भाई तीन को एज it is तीन लिख दिया और दो में से एक कम करके लिखा, तो यहाँ मैं पाँच में से भी एक कम करके लिखूंगा, पाँच में से एक कम करके लिखूंगा, चार आ जाएगा, चौवालीस आपके प्रश्न का आंसर आ गया। तो देखिए आंसर वही है, यहाँ भी चौवालीस आया, यहाँ भी, बस इससे होगा क्या कि आपकी जो सोचने की शक्ति है वो बढ़ जाएगी कि प्रश्न में कैसे सोचा जाता है, इन प्रश्नों को करने का वाकई में रियल तरीका क्या होता है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ए एफ के पी, इसका रिलेशन बनाना है आपको बी जी एल क्यू से।
तो जो लॉजिक आपका यहाँ पर लगेगा दोस्तों उसी लॉजिक से आपको यहाँ पर संख्या फाइंड करनी होगी। अब देखिए इस तरह के प्रश्न में हमेशा याद बता रहा हूँ, हमेशा याद रखना कि इस तरह के प्रश्न में या तो आप क्या करेंगे, इन सभी को नंबरिंग करके रिलेशन बना लेंगे, इसको भी नंबरिंग करेंगे, इसको भी नंबरिंग करेंगे, आपको पता चल जाएगा क्या रिलेशन है, संख्याएं बढ़ रही हैं या घट रही हैं। ठीक है, अगर नंबरिंग नहीं कर पा रहे हो, अगर आप सीधा सीधा देख लोगे, क्योंकि कुछ प्रश्न में क्या होता है संख्या बदल बदल के दी जाती हैं थोड़ा आगे पीछे करके, लेकिन यहाँ पे इक्वल संख्याएं बिल्कुल बराबर संख्याएं कैसे, देखिए यहाँ पर अगर मैं पहली संख्या का रिलेशन इस पहली संख्या से बनाऊं तो ए के बाद में क्या आता है बी, मतलब ए से अगला वाला नंबर यहाँ लिख दिया गया, नंबरिंग करने की जरूरत हमको नहीं पड़ी। एफ के बाद क्या आता है दोस्तों, आप जानते हैं एफ के बाद जी आता है, तो दूसरे दूसरे यहाँ पर दूसरे अक्षर का हमने रिलेशन दूसरे से बनाया तो जी दे रखा है, तो दूसरे से बनाया तो जी हमारा बन गया कि नहीं बन गया, तो दूसरी संख्या का रिलेशन दूसरे से बनाया। हो क्या रहा है कि ए के बाद बी आता है, मैंने बी लिख दिया, एफ के बाद जी आता है, मैंने जी लिख दिया, के के बाद क्या आता है आप जानते हैं, के के बाद एल आता है, एल लिख दिया, पी के बाद आप जानते हैं क्या आता है, क्यू आता है तो क्यू लिख दिया। मतलब यहाँ पर जितनी भी संख्या है उससे अगली वाली संख्या यहाँ पर लिखी गई है। अब जैसे कि यहाँ पर सी है तो मैं सी के अगली लिखूंगा तो क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, सिंपल सी बात। एच है, एच के अगली वाली लिखूंगा आई आ जाएगा, एम है, एम के अगली वाली लिखूंगा एन आ जाएगा, और आर से जब मैं अगली वाली लिखूंगा आर से अगला एस आ जाएगा। तो डी I N S ये किस ऑप्शन में होगा, वही आपका आंसर होगा। डी I N S पहले ही ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी के समझ में प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बारह दे रखा है, एक सौ चालीस दे रखा है, एक सौ छप्पन दे रखा है, यहाँ पर क्या आएगा। देखिए इस प्रश्न की मैं बात करूं तो ये प्रश्न आपका SSC के एग्जाम में पूछा गया था दो हज़ार चौदह में। मैं यहाँ पर लिख देता हूं दोस्तों, SSC के एग्जाम में पूछा गया था ये प्रश्न दो हज़ार चौदह में। तो आप खुद समझ सकते हैं कि प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है और संख्याओं को देखकर ही आपको पता लग गया होगा कि वाकई में प्रश्न लाजवाब है। इसीलिए मैं आपसे कहता हूं कि वीडियो को अगर आप अंत तक देखेंगे तो आपको ऐसे ट्रिक सीखने को मिलेंगी, ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो आपसे नहीं बनते थे। ठीक है, पूरा वीडियो को देखा करो, पूरा वीडियो को देखेंगे तो आपको जरूर कुछ नया सीखने को मिलेगा। जैसे कि मैं इस प्रश्न की बात करूं कि यहाँ पर बारह है, एक सौ चालीस है। अब इनका रिलेशन आप बनाएंगे, अगर देखिए बारह का रिलेशन हो सकता है एक सौ चालीस से ना भी बने, मैंने मान लिया बारह का रिलेशन एक सौ चालीस से नहीं बनता, तो मैंने आपको एक चीज़ बताई है, अगर इसका रिलेशन इससे नहीं बनता तो इसका रिलेशन हम इससे बना सकते हैं तीसरी संख्या से। अगर हमारा बारह का रिलेशन एक सौ चालीस से नहीं बनता तो बारह का रिलेशन हम एक सौ छप्पन से बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। इन दोनों का अगर रिलेशन नहीं बना तो इसका इसका रिलेशन बना करके देख लेंगे। तो मान लीजिए मैं बारह से एक सौ छप्पन बना रहा हूं, कैसे बनेगा?
भाई बारह से एक सौ छप्पन कैसे बनेगा ये और बताना है आपको, ठीक है ना। तो देखिए बारह से एक सौ छप्पन कैसे बनेगा, मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको अच्छे से क्लियर कर दूं कि यहाँ पर जो बारह है, मैंने बारह लिख लिया, ठीक है। अगर मैं बारह का मल्टीप्लाई दोस्तों करूं तेरह से, बारह का मल्टीप्लाई करूं तेरह से तो एक सौ छप्पन होता है ये, ठीक है। इतनी बात दोस्तों क्लियर है, यहाँ तक तो किसी को कोई डाउट नहीं होगा। भाई बारह का मल्टीप्लाई मैंने क्या कर दिया, तेरह से कर दिया एक सौ छप्पन। अब मैं क्या करूँगा, पहली संख्या ये थी, पहली संख्या का मल्टीप्लाई इससे किया है। अब यहाँ पर पहली संख्या ये है, इसका मल्टीप्लाई मैं इससे करूंगा। आई बात समझ में? बारह का मल्टीप्लाई मैंने कितने से किया, तेरह से। अब यहाँ पर कौन सी संख्या है, एक सौ चौबा-, एक सौ चालीस है। भाई मैंने बारह का मल्टीप्लाई तेरह से किया है, एक सौ छप्पन मिला, तो मैं एक सौ चालीस का मल्टीप्लाई क्यों ना तेरह से ही कर दूं, तो मुझे ये वाली संख्या मिल जाएगी। ठीक है, बात समझ में आई। तो करेंगे, मैं तेरह का मल्टीप्लाई जीरो से करूंगा तो जीरो ही रहेगा, तेरह चौके बावन का दो रहेगा, ठीक है, कैरी का पाँच, तेरह एक कम तेरह, कैरी का पाँच कितना अठारह, अठारह सौ बीस आपका किस ऑप्शन में दे रखा है, पहले ये देखिए, पहले ऑप्शन में अठारह सौ बीस दे रखा है, तो इसका मतलब आप जिस लॉजिक को पकड़ के चले हैं वो बिल्कुल सही है आपका, ठीक है। भाई बारह का मल्टीप्लाई मैंने तेरह से किया, एक सौ छप्पन मिला, एक सौ चालीस का मल्टीप्लाई भी तेरह से किया, अठारह सौ बीस मिला, पहला ऑप्शन सही हो गया। सबकी समझ में दोस्तों बात आ गई होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, ए बी सी डी और ई पांच पुस्तक हैं, ठीक है, पांच पुस्तक हैं। अब यहां पर कह रहा है सी डी के ऊपर है, जो दोस्तों आपका सी है, जो सी है वो कहां पर है, डी के ऊपर है, तो मैंने डी के ऊपर सी कर दिया, सी के ऊपर सी जो है वो डी के ऊपर है, ठीक है। अब कह रहा है जो ई है वो ए के नीचे है, दोस्तों जो ई है वो ए के नीचे है, तो ई और ए दोनों में से कोई भी यहां पर नहीं दिया गया, तो इसे अभी छोड़ देंगे, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, डी ए के ऊपर है, ये जो डी है, डी कहां पर है, ए के ऊपर, तो डी कहां पर है दोस्तों, डी आपका ए के ऊपर है, डी आपका ए के ऊपर है, तो मैंने डी ए के ऊपर कर दिया। अब यहां पर आ जाइए, क्या कहा था, ई ए के नीचे है, तो ए के नीचे कौन है दोस्तों, ए के नीचे आप देखेंगे ई है, ठीक है, कौन है, ई, ए के नीचे कौन है, ई। यहां तक बात क्लियर है। अब कह रहा है कि बी ई के नीचे है, ये जो बी है ये ई के नीचे है, तो बी के नीचे दोस्तों एक और है कौन, ई, ठीक है। यहां पर जो कह रहा है कि बी ई के नीचे है, तो बी हमने ई के नीचे कर दिया। पूछ रहा है कि सबसे नीचे की पुस्तक कौन सी है, भाई सबसे नीचे की तो बी हो जाएगी ना, क्योंकि सबसे नीचे तो आपका बी दे रखा है, बी ऑप्शन आपका सही हो गया। समझ में आई बात। तो इस तरह का प्रश्न कभी भी आपसे पूछा जाए, कभी भी बनाएगा, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, सीधा सीधा पकड़ के चलिए, बस जैसा जैसा कह रहा है आपका आंसर आ जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ए और बी सी के बच्चे हैं। बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों, यहां पर जो कह रहा है उसे लेके चलिए। ए और बी, ए और बी किसके बच्चे हैं दोस्तों? सी के बच्चे हैं। ये सी के दोनों बच्चे हैं, सी के बच्चे हैं दोनों, इस सी के ये दोनों बच्चे हैं। अब कह रहा है सी ए का पिता है, ये जो सी है वो ए का कौन है? पिता, ए का पिता है, तो मैं ए का पिता लिख देता हूं इसे सीधा सीधा, ए का पिता है। लेकिन बी सी का पुत्र नहीं है, ये जो बी है ये सी का पुत्र नहीं है, लेकिन बच्चा तो इसी का है। जब पुत्र नहीं है तो कौन हो सकता है दोस्तों? पुत्री हो सकती है। याद रखिएगा प्रश्न में मैं जिस तरीके से समझा रहा हूं उसी तरीके से समझिए। जब पुत्र नहीं है तो पुत्री होगी, क्योंकि सी के ए भी बच्चा है, सी का बी भी बच्चा है, ये दोनों सी के बच्चे हैं। जब ये पुत्र नहीं है तो पुत्री होगी। क्लियर? बी सी का पुत्र नहीं है, पुत्र नहीं है तो पुत्री है। बी और सी का क्या संबंध है? इस बी और इस सी का क्या संबंध है भाई? बी और सी का क्या संबंध है? ये इसकी पुत्री है, ये इसका पिता है। पुत्री एवं पिता का संबंध हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? पुत्री एवं पिता, बी ऑप्शन हो गया सही आंसर। तो ये जो प्रश्न होते हैं आपको थोड़ा परेशान करने के लिए इनकी लैंग्वेज बदली जाती है, वरना होता कुछ नहीं है अगर आप तरीके से लेकर चलेंगे प्रश्न को। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, इस प्रश्न में देखिए थ्री इंटू थ्री का सिमेट्री बीच में क्या दिया गया आपको? Question mark. यहां पर कौन सी संख्या आएगी? देखिए जब बीच में इस तरीके से क्वेश्चन मार्क होता है तो हम क्या करते हैं कि यहां पर बीच में बारह कैसे आया, यहां पर बीच में नौ कैसे आया, उसी तरीके से ये बीच वाली संख्या मिलेगी। तो यहां पर ये नौ कैसे आया कैसे पता चलेगा? इस उन्नीस से और इस सत्रह से पता चलेगा कि यहां पर हमारा नौ कैसे आया। तो मैं क्या करूं, इस उन्नीस और इस सत्रह को अगर जोड़ दूं, इस उन्नीस और इस सत्रह को अगर मैं जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा? जोड़ने पर ये छत्तीस हो जाएगा। ठीक है, दोनों को मैंने क्या किया, इन दोनों को जोड़ दिया, मुझे छत्तीस मिला, लेकिन नौ चाहिए बीच में। अगर मैं इस छत्तीस में चार से डिवाइड कर दूं कितनी बार जाएगा? नौ बार जाएगा, तो बीच में नौ मिल गया। ठीक है, दोनों संख्याओं को जोड़ के चार से डिवाइड किया, नौ मिल गया। यहां भी वही कीजिए, दोनों को जोड़िए, तेईस और पच्चीस कितना हो जाएगा? यहां पर जोड़ेंगे हम तेईस प्लस पच्चीस, ये हो जाएगा आपका अड़तालीस। देखिए यहाँ चार से डिवाइड किया तो यहाँ भी चार से कर दो, कितनी बार जाएगा ये? बारह चौक अड़तालीस, बारह बार में जाएगा, यहाँ बारह दे रखा है। वही यहाँ पर कीजिए, दोनों को जोड़ दीजिए, तेरह प्लस इकतीस जब आप जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा? चवालीस। यहाँ चार से डिवाइड किया, यहाँ चार से किया तो यहाँ भी चार से कर दो, ग्यारह चौके चौवालीस, ग्यारह बार में जाएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगी बीच में संख्या? ग्यारह। किस ऑप्शन में है ग्यारह? बी ऑप्शन में है, आपका आंसर आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहाँ पर थ्री इंटू फोर का सिमेट्री है और क्वेश्चन मार्क दिया गया यहाँ पर कॉर्नर पे। अब देखिए इसमें हमको हिंट कैसे मिलेगी, जिस तरफ बड़ी संख्या है उस तरफ हम क्या करते हैं, प्रश्न को सॉल्व करते हैं, ये हमको हिंट मिलती है एक। तो ऐसे मैं चलूंगा नीचे की तरफ बड़ी संख्या, ऐसे चलूंगा नीचे की तरफ बड़ी संख्या, तो मुझे करना क्या है, प्रश्न को ऐसे नीचे की तरफ सॉल्व करूंगा तब मुझे ये क्वेश्चन मार्क की संख्या मिलेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे सैंतीस बनाना, तो किन संख्याओं से बनेगा, छः सात पाँच से सैंतीस बनेगा। ठीक है, छः सात पाँच से सैंतीस बनेगा, तो मुझे क्या करूँ कि इन तीनों संख्याओं से सैंतीस मिल जाए।
देखिए यहाँ पर छः है, यहाँ पर सात, अगर मैं छः और सात दोनों का कर दूँ मल्टीप्लाई तो छः सत्ते कितना हो जाएगा, बयालीस। ठीक है, बयालीस हो गया दोनों का मल्टीप्लाई। नीचे वाली जो संख्या है पाँच, इसको मैं क्या करूँ, घटा देता हूँ, तो बयालीस में से पाँच जाएगा कितना, सैंतीस आ जाएगा, यहाँ सैंतीस। ऊपर वाली संख्याओं का दोनों का मल्टीप्लाई, नीचे वाली को घटा दिया, ये संख्या मिल गई। यहाँ वही कीजिए, ऊपर वाली दोनों संख्याओं का मल्टीप्लाई, छः पच्चीस कितना हो जाएगा, तीस, माइनस कर देंगे नीचे वाली संख्या को सात को, तो मैं तीस में से अगर सात घटा दूंगा तो कितना मिलेगा, तेईस मिलेगा। आपको यहाँ तेईस दे रखा है। बात समझ में आ गई। यहाँ पर ही वही कीजिए, ऊपर वाली संख्या को मल्टीप्लाई, पाँच चौके कितना हो जाएगा, बीस, माइनस कर देंगे नीचे वाली संख्या छः को, बीस में से छः जाएगा कितना, चौदह आ जाएगा। पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि सभी की समझ में प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।